फाइनली Redmi Note 10 और Redmi Note 10 Pro जैसे कि दोनों सेम डिवाइस है, तो इसके लिए जो है अब फर्स्ट वीडियो मेरा यहाँ पे देखने को ये मिल जाता है। इसके अंदर यहाँ पे कंप्लीट Review करने वाला हूँ, हालांकि इंस्टॉलेशन वीडियो भी आपको जल्द मिल जाएगा और इसका जैसे कि टी डब्ल्यू आर पी कैसे इंस्टॉल करते हैं वो सब वीडियो भी मैं दे दूंगा। फिलहाल यहाँ पे जो है फाइनली अब जा करके इसका मैं कंप्लीट Review करने वाला हूँ। फर्स्ट Review है ये, तो यहाँ पे जो है देखते हैं आगे कैसा रिस्पॉन्स रहता है Redmi Note 10 Pro के यूज़र किस तरीके का रिस्पॉन्स देते हैं। फिलहाल अभी यहाँ पे फर्स्ट वीडियो है ये मेरा और कंप्लीट Review रहेगा। आगे जो भी रोम्स आएंगे, अभी कुछ रोम मैं खुद यूज़ कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको भी जो है सजेशन दे दिया करूँगा कौन सा बेटर है कौन सा नहीं। अभी फ़िलहाल ये फर्स्ट वीडियो है तो अभी फ़िलहाल तो उतना नहीं दे पाऊँगा, बट आगे जो भी रोम्स मैं यूज़ करूँगा तो उसके हिसाब से मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। तो चलिए वीडियो हम स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या कुछ इसके अंदर हमें मिलने वाला है। सबसे पहले चलते हैं अबाउट फ़ोन के अंदर। यहाँ पे अबाउट डिवाइस है जिसके अंदर चेरिश वर्जन हमारा 4.7 मिलता है, ऑफिशियल Android 13 ये बिल्ड है और सिक्योरिटी पैच इसके अंदर 5 अप्रैल 2023 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है। कर्नल 4.14 बेस्ड जो है कर्नल इसके अंदर मिल जाता है आर इलेवन। बाकी यहाँ पे सेलेनिक स्टेटस इस बिल्ड के अंदर हमें इन्फोर्सिंग देखने को मिल जाता है। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा एनिमेशन को लेकर के बात करूँ तो ऐसे नॉर्मली एनिमेशन में स्टार्टिंग में थोड़ा लैग कर रहा था, बट कुछ घंटे के बाद ठीक हो चुका है, तभी ऐसा कोई लैग नहीं है। ऐसे अगर नॉर्मल देखें तो इंटरनेट टाइल पे हॉटस्पॉट मिल जाता है, ब्लूटूथ का टाइल प्रॉपर पॉपअप वाला है और एडवांस रिस्टार्ट मिलता ही है। अगर बात करते हैं इसके एडिट सेक्शन में क्या कुछ मिलेगा, तो एडिट में सबसे पहले तो रीसेट वाला बटन लेटेस्ट मिलेगा। वाईफाई और मोबाइल डाटा का सेपरेट टाइल हमें इसके अंदर देखने को मिल जाता है और भी काफ़ी कुछ टाइल्स मिलते हैं। एफ पी एस इन्फो यानी कि रिफ्रेश रेट का भी मिल जाएगा और स्मार्ट पिक्सल का भी है, कैमरे का भी है, डॉल्बी एटमॉस का भी। तो टाइल्स काफ़ी देखने को इसके अंदर हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। अगर स्क्रीन रिकॉर्डिंग की बात करें तो इसकी सेटिंग्स में आपको show stop dot low quality bigger file size limit H E V C ये सब मिल जाता है। बट यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग की वजह से कोई लैग होता है या नहीं होता है उसके बारे में अगर बात करूँ तो यहाँ पे थोड़ा सा लैग होता है, थोड़ा सा जिटर यहाँ पे होने वाला है। बिल्कुल हैवी लैग तो नहीं होता, बट स्क्रीन रिकॉर्डिंग की वजह से नॉर्मल के मुकाबले थोड़ा लैग बढ़ जाता है, बिल्कुल हल्का सा। एंड वॉल्यूम पैनल यहाँ पे परसेंटेज भी है, एक्सपेंड हो जाता है। ऐप ओपनिंग की अगर बात करते हैं तो ऐप ओपनिंग हालांकि यहाँ पे अच्छी मिल जा रही है, फास्ट ऐप ओपनिंग मिल रही है, इसके अंदर ऐसा कोई लैग नहीं। बट जैसे कि बताया स्टार्टिंग में ज़रूर होता है, बट कुछ घंटे यूज़ करोगे रोम तो ये थोड़ा सा ठीक हो जाता है। और सेलेक्ट का यहाँ पे रिसेंट पे बिल्कुल काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और स्क्रीनशॉट मिल जाता है, इसमें आपको डिलीट लेंस भी मिलता है और स्क्रीनशॉट डिलीट करने का भी नोटिफिकेशन मिल जाएगा। स्वाइप टू स्क्रीनशॉट ये भी मिलता है, जो कि सेटिंग से आप इनेबल कर लेना। और अगर आप स्प्लिट स्क्रीन यूज़ करना चाहते हो तो कुछ इस तरीके का स्प्लिट स्क्रीन भी आप यूज़ कर पाओगे, ये भी अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है, सपोर्टेड एप्लीकेशन पर आराम से यूज़ कर पाओगे।
अभी अगर बात करते हैं यहाँ पे हम इसके वॉलपेपर स्टाइल के बारे में, तो हालांकि जो डिफ़ॉल्ट इसके अंदर सेट है वॉलपेपर ये इनबिल्ड ही आता है इसके साथ में। वॉलपेपर बेसिक कलर मिल जाते हैं हमें इसके अंदर में और थीम्ड आइकन बिल्कुल काम कर रहा है। शॉर्टकट्स भी जैसे कि इसके अंदर मिल जाता है, बाहर प्रीव्यू भी दिया गया, लेफ्ट एंड राइट साइड कौन कौन सा है। और यहाँ पे एक चीज़ है कि अभी सभी इसी पर डिवाइस में नहीं, सभी डिवाइस के अंदर जब भी हम सेट करते हैं, चेंज करते हैं, ये जो है क्रैश कर जाएगा या फिर कीप स्टॉपिंग दिखा देता है, बट सेट हो जाता है, सेट हो जाता है, सिर्फ क्रैश करता है, बाकी सेट हो जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पे चेंज किया था डू नॉट डिस्टर्ब का, सेट हो चुका है, बस बैक हो जाता है। बाकी यहाँ पे ये आपको ये कुछ ग्रिड, ऐप ग्रिड मिल जाएंगे। प्ले स्टोर इसके अंदर बाय डिफॉल्ट ही बिल्कुल सर्टिफाइड आता है, जो सेफ्टी नेट इसके अंदर आपको पास मिलेगी बाय डिफॉल्ट, तो बैंकिंग ऐप आप आराम से यहाँ पे यूज़ कर पाओगे, रूट वूट करने की जरूरत नहीं, विदाउट रूट भी बैंकिंग ऐप यूज़ कर पाओगे। और कैमरे की बात करें तो MIUI का ही कैमरा इसके अंदर इनबिल्ड हमें देखने को मिल जाता है, जो कि बिल्कुल काम कर रहा है। सारी चीज़ें देखा, फ्रंट बैक दोनों कैमरा काम कर रहा है और वीडियो फोर के थर्टी एफ एस तक मिल जाती है। मोर के अंदर भी यहाँ पे सारे ऑप्शन ऑलमोस्ट काम कर रहे हैं, वाटर मार्क काम कर रहा है, पैनामा मोड वर्किंग है। और स्लो मोशन की बात करें तो ये भी अच्छे तरीके से काम कर जा रहा था। यहाँ पे फिलहाल हमें ऐसी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली है। और जी के एम यूज़ करते हो तो 8.1 वाला, 8.4 वाला हालांकि मैं यहाँ पे यूज़ किया हूँ, तो स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग में यहाँ पे थोड़ा सा इसके अंदर क्रैश कर जा रहा था, बट बाकी अगर देखें तो पिक्चर क्लिक या वीडियो रिकॉर्डिंग ये सब में उसे नॉर्मली कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छे तरीके से काम कर जाता है। और यहाँ पे वाइड वन एल वन का सपोर्ट मिलता है, तो H D R extreme, H D जो है एक्सट्रीम कर पाओगे, अमेजन या नेटफ्लिक्स इन सब पे एच डी पे कंटेंट देख पाओगे। डॉल्बी एटमॉस जो दिया गया है बिल्कुल काम कर रहा है, इसको लेके कोई प्रॉब्लम नहीं है। एफ एम भी बिल्कुल काम कर रहा है। और यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा इसका मीडिया प्लेयर दिखा दूँ, क्योंकि लेटेस्ट में क्यू पी आर टू जैसे कि अभी लेटेस्ट सोर्स पे सभी सिंक कर रहे हैं, तो क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो मीडिया लेआउट भी है वो थोड़ा सा चेंज हो रहा है, उसके अंदर एनिमेशन को लेकर के अगर आप मेन देखोगे ये एक चेंज आपको मिलता ज़रूर है अभी लेटेस्ट के अंदर में। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ इसको। तो मीडिया लेआउट पे जैसे हम जाते हैं तो यहाँ पे जब भी हम इसको प्ले एंड पाउज करेंगे तो इस पे वेब इफेक्ट जो वेब एनिमेशन है वो एक देखने को मिलता है, साथ साथ म्यूजिक आपका प्ले रहेगा। तो उस पर अगर आप देखोगे तो एक आपको एनिमेशन थोड़ा सा इसके अंदर देखने को, सिमर शायद इसको बोलते हो, सिमर एनिमेशन ऐसे कुछ इफेक्ट जो है आपको यहाँ पे एक मिलता है। लेकिन सभी डिवाइस के अंदर अभी भी लेटेस्ट में एक चीज़ देखोगे तो ये जो इसके अंदर से मीडिया के अंदर से वॉल्यूम स्लाइड करोगे तो इस पर काफ़ी लैग करता है, कुछ कुछ में थोड़ा कम करता है, कुछ में ज़्यादा करता है। तो यहाँ पे भी आप देखोगे तो लैग काफ़ी करता है वॉल्यूम स्लाइडर पे, हालांकि इसके मीडिया के अंदर, बाकी वैसे वॉल्यूम स्लाइडर में कोई दिक्कत नहीं है। मीडिया जो लेआउट है इसके वॉल्यूम स्लाइडर पे थोड़ा लैग करता ज़रूर है। जैसे कि बताया किसी किसी डिवाइस में हल्का करता है, किसी में ज़्यादा करता है वो लैग। और अगर गूगल फोटो की बात करें तो इसके अंदर हमें अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाता है। वैसे इसके दोनों बिल्ड आते हैं, वनीला और जी एप्स दोनों, तो मैं जी एप्स इंक्लूडेड वाला बिल्ड इंस्टॉल किया हूँ। गूगल फोटो में अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाता है। और अब अगर बात करते हैं कॉलिंग को लेकर के, तो इसके अंदर कैरियर वीडियो कॉल का बग है वो काम नहीं कर रहा है, चेक किया तो। And wifi calling settings enable कर लेना, बिल्कुल काम कर रहा है। और प्रॉक्सिमिटी सेंसर को लेकर के अगर बात करूँ तो ये भी हालांकि इसके अंदर बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है।
और कॉल रिकॉर्डिंग यूज़ करते हो, जेप्स इंक्लूडेड है तो यहाँ पे गूगल अलर्ट जैसे कि मिल रहा है तो अलर्ट कर देता है, बट वर्किंग है। और ब्लूटूथ डिवाइस अगर यूज़ करते हो ईयरबड्स ये सब, तो मीडिया कॉलिंग दोनों के अंदर काम कर रहा है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब चलते हैं सेटिंग्स की तरफ, तो वाईफाई नेटवर्क में जाते हैं तो यहाँ पर जो है सिम के अंदर प्रेफर नेटवर्क आपको काफ़ी देखने को मिल जाएगा। इसी के नीचे वैसे आपको वाईफाई कॉलिंग मिलता है तो इनेबल कर लेना। और हॉटस्पॉट की तरफ चलते हैं, हॉटस्पॉट की अगर बात करूँ तो हॉटस्पॉट भी इसके अंदर काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर रहा है। डब्ल्यू पी ए थ्री पर्सनल जो है सिक्योरिटी मिल जाती है। और यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस रहेंगे, सभी ऑलमोस्ट आपके वर्किंग है, कोई प्रॉब्लम इसमें भी देखने को नहीं मिलता। प्राइवेट डीएनएस इसके अंदर काफ़ी मिल जाते हैं तो इनका यूज़ आप कर पाओगे। कनेक्टेड डिवाइसेस की अगर बात करें कनेक्शन प्रेफरेंसेस की, तो कास्ट इसके अंदर काम कर रहा है, कास्ट को लेकर के भी कोई दिक्कत नहीं है। और चेरिश सेटिंग्स यहाँ पे है, जिसके अंदर स्टेटस बार में अगर बात करें तो status bar double tap sleep है, बैकग्राउंड क्लॉक के लिए आपको मिल जाएगा यहाँ पे। और ये जो है नेटवर्क ट्रैफिक है काम कर रहा है, बैटरी आइकन स्टाइल यहाँ पे मिल जाएंगे, लैंडस्केप के काफ़ी हैं जो कि यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। नीचे फिर क्यू एस पैनल के लिए भी बैटरी के लिए यहाँ पे स्टाइल मिल जाते हैं। एंड क्लॉक एंड डेट की सेटिंग्स यहाँ पे मिलती है, इसकी पूरी आपको क्लॉक एंड डेट की सेटिंग्स मिल जाएगी। So data disable icon, status bar icon मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। नीचे फिर यहाँ पे आपको वोल्टी आइकन दिया गया, हालांकि वो वाईफाई आइकन को अगर आप ऑफ करोगे तभी यहाँ से जो है वोल्टी आइकन आप चेंज कर पाओगे, जो कि काफ़ी सारे वोल्टी आइकन स्टाइल आपको यहाँ पे मिल जाता है। जो भी आपको अच्छा लगे आप यहाँ से सिंपली चेंज कर लेना। फिर नीचे आपको four G icon roaming indicator मिल जाएगा और कुछ मीडिया से रिलेटेड जो है इंडिकेटर आपके प्राइवेसी वाले वो मिल जाएंगे, मीडिया और माइक का लोकेशन का ये सब इंडिकेटर हैं। और कलर्ड आइकन मिल जाता है स्टेटस बार के लिए। ब्लूटूथ बैटरी स्टेटस भी दिया गया नीचे। क्विक सेटिंग्स के अंदर आपको क्यू एस ट्रांसपेरेंसी कंट्रोल करने के लिए मिलेगा, क्विक पुल डाउन के लिए मिल जाता है और ब्राइटनेस स्लाइडर के लिए सेटिंग्स यहाँ पे मिल जाएगी। नीचे फिर डाटा यूजर्स है जो कि आपको क्यू एस पैनल पे मिलता है। वर्टिकल लेआउट अगर आप चेंज करना चाहते हो अपना क्यू एस के लिए तो पूरा आपको यहाँ पे मिल जाएगा सेटिंग्स। और थीम्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स लेआउट मिलता है मेन सेटिंग्स के लिए। तो यहाँ पे जैसे कि ऑक्सीजन ओएस ट्वेल्व का मैं सेलेक्ट करता हूँ तो मेन सेटिंग्स का जो लेआउट है वो थोड़ा यहाँ पे चेंज हो चुका है, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का। तो ये जो है आप वहाँ से चेंज कर पाओगे मेन सेटिंग्स का लेआउट। और उसी से रिलेटेड उसके नीचे जो सेटिंग्स का ऑप्शन मिलते हैं वो सब मिलने वाले हैं। जो सेटिंग्स बेस लेआउट दिया गया वो सब आप यहाँ से चेंज कर पाओगे। होम लेआउट के लिए सेटिंग्स में यूजर कार्ड आपको चाहिए तो वो सब आप यहाँ से इनेबल कर पाओगे। मेन सेटिंग्स के लिए ही आपका ये दिया गया सिस्टम यूआई इंटरफेस जो है। अब नीचे थीमिंग का सेक्शन है जिसमें डार्क थीम दिया गया है, तो यहाँ से इनेबल डिसेबल कर पाओगे। लॉक स्क्रीन का क्लॉक फॉन्ट अगर आपको चेंज करना है तो भी आप यहाँ से चेंज कर पाओगे। लॉक स्क्रीन जो क्लॉक है उसका फॉन्ट आप चेंज कर पाओगे, जैसे कि ये चेंज हो चुका है। अब लेटेस्ट में सभी में ऑलमोस्ट मिल ही जाता है ये चीज़ भी, तो यहाँ पे दिया गया है। क्यू एस पैनल स्टाइल अगर आप चेंज करना चाहो तो यहाँ पे चेंज कर पाओगे। नॉर्मली कुछ इस तरीके का मिल रहा है क्यू एस पैनल हमारा, लेकिन यहाँ पे जैसे साइबर पंक सेलेक्ट करता हूँ तो साइबर पंक में यहाँ पे कुछ इस तरीके का मिलेगा, बट एक लेटेस्ट भी इसके अंदर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको क्यू एस पैनल पे चल के दिखा दूँ तो ये जो है टू टोन वाला मिलता है। इस पर क्या होता है कि आई ओ एस टाइप का आपको जो नोटिफिकेशन भी इसके अंदर देखने को मिलेगा वो भी इसके अंदर ट्रांसपेरेंट टाइप का देखने को पूरा आपका नोटिफिकेशन भी मिलने वाला है। इसको अगर आप सेलेक्ट करके रखते हो तो ये आप यूज़ कर पाओगे। विविड कलर मिल जाएगा। एंड नीचे फिर यहाँ पे हेडलाइन बॉडी फॉन्ट्स हमें देखने को इसके अंदर मिलता है, तो फॉन्ट्स यहाँ से चेंज कर पाओगे। आइकन पैक है और आइकन सेव भी मिलता है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे जो है सिग्नल आइकन स्टाइल चेंज करने के लिए मिल जाएगा। काफ़ी ऑप्शन है सिग्नल आइकन के। वाईफाई आइकन स्टाइल ये भी हालांकि काफ़ी देखने को मिल जाता है, तो यहाँ से वाईफाई आइकन स्टाइल भी आप चेंज कर पाओगे। तो ये सारी चीज़ें आपको थीम्स के अंदर देखने को मिल जाती हैं। और बटन में जाओगे तो यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन मिलेगा, इसी के अंदर आपका two button navigation, three button navigation और जेस्चर की सेटिंग्स मिल जाएगी। तो यहाँ पे आपका ये पूरा रहेगा। थ्री बटन नेविगेशन अगर आप यूज़ करते हो तो होम बटन पे पिक्सल एनिमेशन भी मिल जाता है और जेस्चर नेविगेशन भी ऊपर आपको देखने को मिलेगा। तो ये पूरा इस तरीके से रहेगा यहाँ पे। हालांकि यहाँ पे बैकग्राउंड आप देख सकते हो इसका प्रॉपर नेविगेशन बटन का काम कर रहा है, बट यहाँ पे जेस्चर अगर हम यूज़ करते हैं तो अभी तो ब्लैक देखने को मिल रहा है, लेकिन कभी कभार इसके अंदर पिल में जो है थोड़ा सा मुझे यहाँ पे इशू मिला था इसके अंदर कि कभी कभार ऑटोमेटिक जो है वाइट बैकग्राउंड पे भी इसका जो पिल है नीचे का वो वाइट ही देखने को मिलता है। तो ये चीज़ जो है थोड़ा सा मुझे यहाँ पे सही नहीं लगा इसके अंदर, जो कि ऑटोमेटिक जो है ये चीज़ हो जा रहा था सही, और ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे प्रॉब्लम हो जा रहा था। नीचे आई मी बटन जो दिया गया कीबोर्ड के स्पेस को हाइड करने के लिए है, यहाँ पे फिर आपको बैक सेंसिटिविटी के लिए मिल जाएगा। अगर आप असिस्टेंट यूज़ करना चाहोगे वो आप यूज़ कर पाओगे कॉर्नर से, पिल रेडियस को कंट्रोल कर पाओगे। तो जेस्चर की भी सेटिंग्स काफ़ी मिल जाती हैं। बार फिर थ्री बटन के लिए ही कंट्रोल करने के लिए ऊपर आपको ये सेटिंग मिलती है, but four volume panel on left मिल जाएगा, वॉल्यूम स्टेप भी यहीं पे है, वॉल्यूम रॉकर भी है और कीबोर्ड कर्सर कंट्रोल भी यहीं पे मिलता है। एनिमेशन में पावर मेन्यू को एनिमेशन आप ऑन ऑफ यहाँ से सेट कर पाओगे और क्यूएस स्टाइल के एनिमेशन को भी यहीं से चेंज कर पाओगे। लॉक स्क्रीन के अंदर आपको डबल टैप स्लीप मिलेगा, टॉगल टॉर्च है, हाइड कर सकते हो पावर मेन्यू को लॉक स्क्रीन के अंदर, स्टेटस बार भी हाइड कर पाओगे यहाँ से, चार्जिंग इन्फो भी मिल जाता है, रिपल इफेक्ट है जिससे फिंगरप्रिंट एनिमेशन जो मिलता है उसको ऑफ ऑन ऑफ कर पाओगे, फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेशन वाइब्रेशन और एरर वाइब्रेशन ये दोनों भी यहीं पे मिल जाएंगे। मीडिया कवर आर्ट भी मिल जाता है और पल्स के लिए भी दिया गया तो पल्स भी आप यूज़ कर पाओगे, काम करता है। और नीचे फिर आपको blur amount to lock screen media art work का ऑप्शन मिल जाता है। एंड यहाँ पे जो आपका ये जो पावर मेन्यू दिया गया इसमें आपको पावर मेन्यू की ओपेसिटी के लिए मिल जाता है, बैकग्राउंड डिम के लिए मिल जाएगा, एंड एडवांस रिबूट के जो ऑप्शंस हैं और कुछ शॉर्टकट्स हैं वो सब आप यहाँ से लगा पाओगे। नोटिफिकेशन के अंदर आपको एज लाइटिंग देखने को मिलेगी, एज लाइटिंग अगर आप यूज़ करना चाहो तो यहाँ से कर पाओगे। टाइम आउट तक पूरा एज लाइटिंग का ही सेटिंग्स मिलता है यहाँ पे। उसके नीचे फिर आपको अम्बिन ईओडी कस्टमाइजेशन मिलता है, ये आपके ऑलवेज ऑन पे काम करेगा कि यहाँ पे कोई भी टेक्स्ट आप लिखते हो इसके अंदर में तो आपके ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर शो करने वाला है वो, और उस पर आप उसका साइज कंट्रोल कर पाओगे, कलर चेंज कर पाओगे उसका, तो वो सारी चीज़ें आप कंट्रोल कर पाओगे इस टेक्स्ट का। तो ये आपका टेक्स्ट हो गया ईओडी के लिए। बाकी फिर इमेज के लिए भी दिया गया, हालांकि इमेज वाला ज़्यादातर काफ़ी रोम में ट्राई किया, काम नहीं कर रहा था, तो यहाँ पे भी उसी तरीके से था। तो इमेज वैसे यहाँ से आप सेलेक्ट कर पाओगे, बट एओडी टेक्स्ट बिल्कुल काम करता है। नीचे फिर मैक हेडसेट लेस अनोइंग है, एंड नॉइसी नोटिफिकेशन के लिए हो गया आपका अलर्ट स्लाइडर नोटिफिकेशन हो गया, कि ऐप रिटीकर जो दिया गया है आपका रिडिज़ाइन कर देता है नोटिफिकेशन को, स्लिम मिलते हैं देखने को, एंड टोस्ट ऐप आइकन है और इनकॉल वाइब्रेशन लास्ट में यहाँ पे नोटिफिकेशन पे मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर नोटिफिकेशन में मिलती है। और मिसलेनियस के अंदर launch music app on headset connection मिल जाता है, यानी कि आप ईयरबड ईयरफोन जैसे कनेक्ट करोगे तो आपका जो भी डिफॉल्ट म्यूजिक ऐप है लॉन्च हो जाएगा। नीचे इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग मिलता है, इससे स्क्रीनशॉट स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिमिट्स को रिमूव कर पाओगे। स्मार्ट चार्जिंग भी दिया हुआ है। नीचे ऐप लॉक भी मिल जाता है, यहाँ से प्रोटेक्टेड ऐप्स आपके देखने को मिल जाएंगे जो भी सपोर्टेड है। सिस्टम एप्लीकेशन भी वैसे देखने को मिल जा रहा है।
ऑटो लॉक टाइम आउट भी मिल जाता है। और नीचे फिर स्मार्ट पिक्सल भी है जो कि वार्निंग प्रोटेक्शन, जो कि always A O D display, OLED sorry OLED display जो होते हैं उनके लिए। Unlock higher F P S in game मिल जाएगा, अनलिमिटेड फोटो स्टोरेज भी है, साथ साथ क्लिक टू पर्सन स्क्रीनशॉट भी यहाँ पे मिल जाता है। और लास्ट में ये अबाउट का सेक्शन दिया हुआ है चेरिश का। अब बात करें डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले के अंदर जाओगे तो यहाँ पे एडेप्टिव ब्राइटनेस है जो कि काम कर रहा है, और एक्स्ट्रा डिम भी दिया हुआ है जो कि ये भी बिल्कुल काम करता है। एंड यहाँ पे अगर बात करें लॉक स्क्रीन की, तो लॉक स्क्रीन के अंदर यहाँ पे भी वैसे आपको शॉर्टकट का ऑप्शन मिल जाएगा। डबल लाइन क्लॉक है, लॉक स्क्रीन को आप सिंगल या डबल लाइन कर पाओगे। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी यहीं पे मिलेगा, डिस्प्ले के लॉक स्क्रीन के अंदर में ही ऑलवेज ऑन मिल जाता है। ऑलवेज ऑन when charging है, एम्बिएंट म्यूजिक टीकर है, बैक स्क्रीन फॉर नोटिफिकेशन है, बट एडवांस सेटिंग जो है इसका काम नहीं कर रहा है। इस पर क्लिक करें कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा है, तो जो है कुछ इस तरीके का रहेगा। नीचे फिर डार्क थीम है आपका, एंड यहाँ पे आपको नाइट लाइट मिल जाएगा, लाइव डिस्प्ले भी दिया हुआ है, कलर आप यहाँ पे सेलेक्ट कर पाओगे। एंड यहाँ पे विंडो लेवल ब्लर के लिए भी मिला है, साथ साथ रोटेशन है जिसमें आपका फेस डिटेक्शन मिल जाएगा, जिससे एक्यूरेसी थोड़ी बढ़ जाती है, पर रोटेशन मोड अभी भी नहीं मिलता। टैप टू बैक है और स्क्रीन प्रोटेक्टर भी दिया गया, जिससे आपका इसको इनेबल करने के बाद अगर आप स्क्रीन प्रोटेक्टर यूज करते हो टच रिस्पॉन्स थोड़ा बेटर कर देगा। एंड यहाँ पे एक्सीडेंटल बैकअप है, बैक ऑन प्लग मिल जाएगा और फुल स्क्रीन ऐप जो है, जो फुल स्क्रीन पे ऐप नहीं आते उनको आप यहाँ सिंपली जो सपोर्टेड है उनको इनेबल कर पाओगे। और वॉलपेपर स्टाइल जैसे कि ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ। अगर बात करें ऐप्स की तो यहाँ पर जो है नीचे हमें असिस्टेंट मिल जाता है, यानी कि ओके गूगल आप यूज़ करते हो इसके अंदर तो यूज़ कर पाओगे, बिल्कुल काम कर रहा है, ओके गूगल को लेकर कोई दिक्कत नहीं है। गेम स्पेस में इन गेम कॉल का भी ऑप्शन मिलता है, नोटिफिकेशन के लिए भी दिया गया है, और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। लॉक जेस्चर हो गया या डिसेबल, ये सब आपको मिलेगा। बाकी यहाँ पे आपका गेम जो है पिक कर पाओगे और इसका जो इंटरफेस है वो कैसा रहेगा मैं आगे आपको बता दूंगा, बट यहाँ पे ज़्यादा सेटिंग मिलती है इंटरफेस के मुकाबले। अगर डिस्प्ले डिफ़ॉल्ट ऐप्स की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे लॉन्चर आपको पिक्सल वाला देखने को मिलेगा और नोटिफिकेशन में आपको नॉर्मली वैसे सेटिंग्स मिलती है जैसे नॉर्मली बाकियों में मिलती रोम में वही रहेगा। एंड अगर बात करते हैं यहाँ पे बैटरी के बारे में तो इस बैटरी यूजेस मिलता है जो कि एसपी वाला पूरा ग्राफ आपको मिलेगा इसके अंदर में, और बैटरी सेवर मिल जाता है, एक्सट्रीम बैटरी सेवर भी इसके अंदर है, बैटरी प्रेफरेंसेस भी मिल जाता है, बैटरी जो चार्जिंग वार्निंग है वो भी आपको मिल जाती है इसके अंदर जो कि वार्निंग दे देता है। बैटरी परसेंटेज ये वाला किसी काम का नहीं है। और जैसे कि मैं यहाँ पे रिफर्बिश जो है फ़ोन लिया था तो यहाँ पे जो आप बैटरी हेल्थ है वो भी यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके का मिल रही है, और बैटरी हेल्थ का सेक्शन मिल जाएगा नीचे, फिर बैटरी टेम्परेचर मिल जाएगी। अगर बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पर जो है टू आवर एट्टी परसेंट ब्राइटनेस पर मैं वीडियो प्ले किया था तो नाइन्टी वन परसेंट तक जो है बैटरी हमें देखने को यहाँ पे मिल जाती है इसके अंदर में। तो कुछ इस तरीके का बैटरी बैकअप रहने वाला है। और अब यहाँ पे चलते हैं नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन की तरफ, तो इसके अंदर इंक्रीज रिंग वॉल्यूम मिल जाता है। मल्टीपल सिम पे रिंगटोन के लिए तो नहीं मिलता, सिंगल सिम पे आप लगा पाओगे। स्मार्ट पाउज है एंड एडिप्टिव साउंड भी मिल जाता है, इससे फ़ोन की स्पीकर की क्वालिटी थोड़ी इंप्रूव हो जाती है। मीडिया ऑलरेडी आपको मीडिया लेआउट दिखा दिया किस तरीके से है। वाइब्रेशन हैप्टिक मिल जाता है यहाँ पे, तो ये सब देखने को मिलने वाला है जो कि काम कर रहे हैं सभी अच्छे से। और रिंगटोन वाइब्रेशन पैटर्न भी मिलता है इसमें, कस्टम वाइब्रेशन भी आप लगा पाओगे, उसी तरीके का आपको नोटिफिकेशन के लिए भी मिल जाता है सेम। एंड पर ऐप वॉल्यूम कंट्रोल यहाँ पे दिया हुआ है, तो आप इसका यूज भी कर पाओगे अगर यूज़ करना चाहो। बाकी फिर बाकी के साउंड के जो ऑप्शन हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। और अब चलते हैं यूटिलिटीज़ की तरफ, तो यहाँ पे भी एक्स्ट्रा डिम मिल जाता है और बाकी आपके यूटिलिटीज़ के जो सेटिंग्स है वो सब रहेंगे।
सिक्योरिटी एंड लॉक्सिंग की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट दोनों मिलता है। मोर सिक्योरिटी की बात करें तो यहाँ पर जो है आपका ये इनक्रिप्टेड आता है, मैं डिक्रिप्ट करके इंस्टॉल किया हूँ, ऐप लॉक भी यहीं पे मिलेगा। तो ऐड कर लेते हैं सबसे पहले। पैटर्न साइज तो हालांकि नहीं मिलता हमें, बट अगर बात करें इसके फिंगरप्रिंट के बारे में तो फिंगरप्रिंट काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है और इसका जो रिफल इफेक्ट है वो आप ऑफ कर लेना, अगर आपको ऑफ करना होगा सेटिंग में मिल जाता है। और जो फेस अनलॉक है इसका भी रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, तो इनको लेके कोई दिक्कत नहीं है। सेटिंग्स हालांकि यहाँ पे तो हमें नॉर्मल मिल जाती है, बट अगर बात करें इसके ऐप लॉक के बारे में तो ऐप लॉक यहाँ पे जैसे कि इसके अंदर भी मिलता है और मिसलेनियस जो चेरिश सेटिंग्स है उसके अंदर भी मिसलेनियस में देखने को आपको ऐप लॉक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से आप सेलेक्ट कर सकोगे ऐप को। और बाहर फिर डिजिटल वेलबींग का सपोर्ट ये भी मिलता है, जिसमें आपको सारी एक्टिविटीज़ जो हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी यहाँ पे। और नीचे फिर हमारा सिस्टम है जिसके अंदर लैंग्वेज मिलती है। यहाँ पे ऐप लैंग्वेज की अगर बात करें तो चार पांच एप्लीकेशन पे सपोर्टेड है ऐप लैंग्वेज। जेस्चर के अंदर आपका क्विक टैब मिलता है, यानी कि बैक टैब वाला जेस्चर जो है वो आप यूज़ कर पाओगे यहाँ पे और अच्छे से काम कर रहा है, तो इसका यूज़ कर पाओगे। तो मैं तो इसे ऑफ ही रखना रखता हूँ क्योंकि एक्सीडेंटल टच भी कभी कभार हो जाता है। एंड सिस्टम नेविगेशन ऑलरेडी आपको दिखा चुका। एंड यहाँ पे वन हंड्रेड मोड है, press and hold power button मिल जाएगा, तो ये सारी चीज़ दी हुई है। डबल टैप चेक फ़ोन भी दिया गया है, स्वाइप स्क्रीनशॉट ऑलरेडी दिखा दिया, प्लेबैक कंट्रोल, रेन रिंगिंग मिल जाएगा, अपडेटर दिया हुआ है यहाँ पे, तो ये अपडेटर भी मिल जाएगा 4.7 अभी जैसे कि है ये। और नीचे फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसके अंदर Sweet पार्ट्स भी मिल जाता है एक तरीके से, जैसे वो सोमी पार्ट्स होता है। और यहीं से आप अपना रिफ्रेश रेट आप सेलेक्ट कर पाओगे, सिक्सटी वन ट्वेंटी हर्ट्स में सेलेक्ट कर रखा हूँ, यानी कि इसके बीच में ऑटो यानी कि एक तरीके से रहेगा। वन ट्वेंटी हर्ट्स से सेलेक्ट कर लोगे तो वन ट्वेंटी हर्ट्स वाला ही आपका रहने वाला है। पर ऐप रिफ्रेश रेट वो भी आपको मिल जाता है, तो यहाँ पे सिक्सटी, नाइन्टी और वन ट्वेंटी हर्ट्स आप सेलेक्ट कर सकते हो किसी भी एप्लीकेशन पे। डीसी डिमिंग भी यहीं पे मिलता है और थर्मल भी मिलता है। तो इसके अंदर जो मैं परफॉर्मेंस एंटूटू स्कोर या सी पी यू थ्रोटल जो भी टेस्ट किया हूँ सारे परफॉर्मेंस पे टेस्ट किया हूँ। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो है बेंच मार्क सेलेक्ट करके रखा हूँ, बेंच वाले बेंच मार्क जो है आपका एक तरीके से परफॉर्मेंस मोड है यहाँ पे। तो आप थर्मल के अंदर से अपने हिसाब से आप सेलेक्ट कर लेना। बाकी एम आई साउंड एनहांसर और यहाँ पे जो साउंड इसका दिया गया है वो आप सारे ऑप्शन यहाँ पे काम कर रहे हैं, सभी जो है प्रीसेट्स लेटेस्ट देखने को मिल जाते हैं और क्लियर स्पीकर लास्ट में देखने को मिल जाता है। अब इसका जो है मैं डेवलपर ऑप्शन इनेबल कर लेता हूँ और उसके अंदर चल के आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे हाइड नोच मिलता है और किस तरीके का मिलने वाला है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चल जाएगी। तो डेवलपर ऑप्शन के अंदर यहाँ पे आते हैं एनिमेशन स्केल्स के पास, तो यहाँ पे जो है डिस्प्ले कटआउट मिलता है और यहाँ पे जो है हाइड मिलता है। तो कुछ इस तरीके का हाइड इसके अंदर रहने वाला है, राउंडेड वाला नहीं मिलता है, हालांकि कुछ इस तरीके का आपका ये रहने वाला है यहाँ पे। और अब हम चलते हैं यहाँ पे इसके एंटूटू स्कोर की तरफ, तो three lakh thirty six thousand three hundred seventy four मिला। और जैसे कि बताया परफॉर्मेंस में मैं टेस्ट किया हूँ सभी स्कोर। और सी पी यू थ्रोटल अगर आप देखोगे तो सी पी यू थ्रोटल जो है सेवेंटी सिक्स परसेंट है मैक्स पे। और अगर जीप स्कोर की बात करें तो मैक्स पे नाइन पॉइंट एट दिखा रहा है और सेवन पॉइंट एट दिखा रहा है, जो कि बिल्कुल भी ये जो है सही नहीं है, तो इसको हम इग्नोर ही करते हैं। बाकी सी पी यू थ्रोटल जो है सेवेंटी सिक्स परसेंट था। अगर गीक बेंच स्कोर देखोगे तो सिंगल में सिक्स थ्री सिक्स है और मल्टी के अंदर वन सेवन थ्री वन देखने को मिला है। और इसका बूट एनिमेशन यहाँ पे Cherish OS Rom का अगर देखते हो तो कुछ इस तरीके का जो है यहाँ पे इसका बूट एनिमेशन मिल जाता है हमें। तो ये जो है Cherish OS का बूट एनिमेशन रहने वाला है। अब बात करते हैं थोड़ा सा इसके गेम स्पेस के बारे में। तो यहाँ पे हमें जो है मोड मिल जाता है, एफपीएस इन्फो मिलता है, स्टे बैक मिल जाता है और नोटिफिकेशन के लिए मिलता है। बाकी लॉक जेस्चर ये सब आप वहाँ मेन सेटिंग से कर लेना, यहाँ पे नहीं मिलता इसके अंदर इंटरफेस में। और स्मूथ पे नाइन्टी एफपीएस जैसे कि मिल जाता है, हाई एफपीएस इसके अंदर मिलता है। बाकी एच डी हाई रहेगा, बैलेंस हाई रहेगा, लेकिन स्मूथ पे नाइन्टी एफपीएस तक मिल जाता है। स्मूथ एंड नाइन्टी एफपीएस में मैं टी डी एम सिर्फ यहाँ पे खेल रहा हूँ अभी आपको दिखाने के लिए। तो टी डी एम पे जो है यहाँ पे जो है इसका सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट, सेवन, सिक्सटी से सेवेंटी एफ पी एस या फिर एटी एफ पी एस के करीब तक इस तरीके से जा रहा है। यानी कि क्लासिक भी अगर आप खेलते हो तो क्लासिक में आपको लैग होगा और काफ़ी देखने को लैग मिल जाएगा क्लोज रेंज फाइट के अंदर। दूर ऐसे रहता तो ठीक है, दूर में तो, तो आपको जैसे नॉर्मल एफ पी एस में अभी मिल रहा है उस टाइप से रहेगा, बट क्लोज रेंज फाइट के आसपास पहुंचते हो तब ज़रूर यहाँ पे सिक्सटी से भी नीचे सात तक थोड़ा बहुत आने को देखने को ज़रूर मिल जाता है। गेमिंग परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो नॉर्मल है, ठीक ठाक सी रहने वाली है गेमिंग परफॉर्मेंस। ज़्यादा अच्छी अगर आप देखते हो गेमिंग परफॉर्मेंस बिल्कुल तो ऐसी बिल्कुल भी यहाँ पे देखने को हमें नहीं मिल रहा है। बाकी और भी अब रोम जब मैं टेस्ट करूँगा तो फिर उनका भी जब सारा चीज़ देखूँगा किस तरीके से उनसे उन पर मिलता है। बाकी भी तो और कुछ रोम जो अभी मैं यहाँ पे ट्राई करूँगा, करीब एक मंथ तो पूरा यहाँ पे टेस्ट करने में लगेगा, क्योंकि एक एक मंथ के बाद जैसे कि अपडेट सभी रोम्स के देखने को ज़्यादातर मिलते हैं। तो सभी जो ऑलमोस्ट जब मैं टेस्ट कर लूँगा तब फिर आपको भी मैं सजेस्ट कर सकूँगा कि कौन सा बेटर रहेगा आपके लिए या कौन सा नहीं, तो सब भी आप आगे जा करके पूछेगा ज़रूर। अभी फ़िलहाल फर्स्ट बिल पे उतना मैं नहीं बता पाऊँगा कि कौन सी रोम बेस्ट रहेगी, क्योंकि अभी मैं खुद फर्स्ट रोम जो है इसका नोट 10 Pro का अभी फ़िलहाल ये जो है टेस्ट कर ही रहा हूँ, यही जो है Review आपको किया हूँ, तो यही भी टेस्ट किया हूँ, तो यही इस तरीके के परफॉर्मेंस मिल जाती। बैटरी बैकअप जो भी था मैं आपको यहाँ पे बता ही दिया हूँ, तो यही था। और इंस्टॉलेशन एक वीडियो मैं अलग से बना दूंगा ज़रूर इसका, ताकि अलग अलग जो है हर रोम पे इंस्टॉलेशन ना बताना पड़े, तो अलग एक इंस्टॉलेशन भी बनाने वाला हूँ। और भी जो भी आपका यहाँ पे ओपिनियन है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। काफ़ी लो-, काफ़ी लोगों के जो है कमेंट्स आते थे कि एक फ़ोन जो है Redmi Note 10 Pro जो है बाई कर लो, तो फिलहाल इसका जो है यहाँ पे मैं जैसे कि बाई किया था रिफर्बिश, तो उसका पूरा आपका डिटेल्स अगर चाहिए होगा तो आई बटन पे वीडियो मैं दे दूंगा और डिस्क्रिप्शन पे भी हो सकेगा तो मैं दे दूंगा, तो वीडियो आप देख लेना किस तरीके से मैं बाई किया, सारी इन्फॉर्मेशन मैं उसमें दे दिया हूँ। तब आगे जैसे कि आपको अब Redmi Note 10 Pro के भी वीडियोज़ देखने को मिलने वाली है आगे। तो फिलहाल आज के वीडियो में इतना ही, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching.